Assalamualaikum, कैसे हैं आप सब। तो आज मैं रमज़ान स्पेशल सीरीज़ में आप सभी के लिए लेकर आई हूँ paneer pakoda recipe. इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा, सुपर टेस्टी, डिलीशियस और इंस्टेंट रेसिपी है आपकी इफ्तार के लिए। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो मैंने यहाँ पर लिया है एक बड़ा सा बर्तन। बर्तन में मैं ऐड कर रही हूँ एक कप भरकर बेसन। तो मैंने 300 ग्राम के करीब paneer लिया है, उसी के अकॉर्डिंग हम इसमें बेसन ऐड करेंगे। वन टीस्पून मैंने लिया है अजवाइन, उसको हाथों पे हल्का सा मसल के अजवाइन ऐड कर देंगे। इससे अजवाइन का फ्लेवर आ जाता है बेसन में। और वन टीस्पून ज़ीरा पाउडर, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, <clears throat> test के अकॉर्डिंग हम इसमें ऐड कर देंगे मिर्च, जितना आप स्पाइसी खाना पसंद करते हैं। चुटकी भर हल्दी, इससे हमारे जब पकौड़े फ्राई करते हैं तो कलर बहुत अच्छा आता है। और वन टीस्पून रोस्टेड की हुई मेथी, तो मेथी को मैंने हल्का सा, बिल्कुल हल्का सा तवे पर रोस्ट कर लिया था, वो इसमें ऐड कर रही हूँ। और थोड़ा सा पानी, थोड़ा थोड़ा पानी डालकर हम इसका एक थिक सा बैटर तैयार करेंगे। जब भी हम paneer ke pakode बनाते हैं ना, तो बैटर हमारा थोड़ा थिक होना चाहिए, बिल्कुल रनी नहीं होना चाहिए, क्योंकि फिर इसकी बेसन की कोटिंग जो होती है वो paneer पर नहीं हो पाती है। और इसको बहुत अच्छे से फेंट लेना है और बिल्कुल हमें थोड़ा थोड़ा पानी करके, जैसे कि मैं ऐड कर रही हूँ, सेम उतना ही पानी ऐड करके इसमें डाल देना है। तो देखिए बहुत ही अच्छे से फिट चुका है, बिल्कुल थिक बैटर हो गया है। इतना ही थिक आपको रखना है। फिर इसमें थोड़ा सा चुटकी भर के करीब हम ऐड कर देंगे बेकिंग पाउडर। इससे हमारे पकौड़े क्रिस्पी बनते हैं और थोड़े फूले फूले भी बनते हैं। तो उसको ढककर हम 10 मिनट के लिए बेसन को रख देंगे। यहाँ पे हम कटिंग करेंगे paneer की। paneer को मैंने लंबे लंबे स्लाइसेस में कट किया है और 10 मिनट हो चुके हैं बेसन को साइड रखे हुए। और सिंपली हमें paneer को इसमें डिप करना है और ऑयल में कर देना है फ्राई। तो लो टू मीडियम फ्लेम पर हम paneer को फ्राई करेंगे, कोटिंग करेंगे अच्छे से बेसन की और लो टू मीडियम फ्लेम पर हम इसको फ्राई करेंगे जितना आपकी एक एक बार कढ़ाई में आ जाए। तो मैं आई हुई हूँ अपनी सिस्टर के घर और उनका paneer ke pakode खाने का बहुत ज़्यादा मन था, तो इसलिए मैं उनके घर पर ही paneer ke pakode बना रही हूँ। जब ये एक साइड से गोल्डन ब्राउन हो जाए तो इनकी साइड को चेंज कर दें। सुपर टेस्टी और डिलीशियस ये पकौड़े की रेसिपी है और मुझे पर्सनली paneer ke pakode बहुत ज़्यादा पसंद है। आपको किसी और पकौड़े की रेसिपी चाहिए तो आपको ईज़िली मेरे चैनल पर मिल जाएगी। तो मैंने paneer ke pakode के साथ साथ यहाँ पर गोभी के और मिर्च के पकौड़े भी फ्राई कर लिए हैं। और यहाँ पर मैंने तैयार करी है पकौड़े वाली ग्रीन चटनी, जो कि जिससे पकौड़े खाते हुए बहुत ही मज़े के लगते हैं। अगर आपको इस चटनी की रेसिपी चाहिए तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं। और गोभी और मिर्च के पकौड़ों की रेसिपी चाहिए तो आपको प्लेलिस्ट में मेरे चैनल पर ये पकौड़ा प्लेटर रेसिपी में सभी पकौड़ों की रेसिपी मिल जाएगी। तो अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल पर नए आए हैं, तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, शेयर कर लें। और फिर से लेकर आऊँगी आप सभी के लिए ऐसे।